आप देख रहे हैं बिहार आजकल और मैं हूं इमरान अली। वीवर्स, आज मैं यहां पे खड़ा हूं, ये शेरघाटी मोरहर नदी का तट है और 20 करोड़ की लागत से हमारे पीछे जो आप देख सकते हैं ये रिंग रोड का निर्माण चल रहा है। लगभग 8 किलोमीटर लंबी ये सड़क शेरघाटी के जीटी रोड से नई बाज़ार से निकलकर शुमाली मोहल्ला, नगर परिषद कार्यालय, राम मंदिर, उसके बाद बसंत बाग का पिछला हिस्सा, चट्टी मोहल्ला, रमना शेखपुरा, इंदिरा नगर होते हुए बूढ़ी नदी के तट पे ये तट पे बनी ये सड़क फिर जीटी रोड में मिल जाएगी। तो जीटी रोड से लेकर जीटी रोड तक शहर को, पूरे शहर को जोड़ने वाली ये सड़क यू आकार की बन रही है और इस यू आकार की सड़क में लगभग यहाँ की पचास हज़ार से अधिक आबादी वाले इस इलाके को काफ़ी लाभ मिलेगा, क्योंकि जो शेरघाटी का गोला बाज़ार जो यहाँ का लाइफ लाइन माना जाता है, वहाँ पर हमेशा ही गाड़ियों की आवाजाही से जाम की स्थिति बनी रहती है और नागरिक काफ़ी परेशान रहते हैं जाम की वजह से। तो बहुत लंबे समय से यहाँ पर bypassroad की मांग चल रही थी और इस 2018 में तत्कालीन विधायक विनोद प्रसाद यादव ने इस, इसका प्रस्ताव विधानसभा में रखा था और तब मुख्यमंत्री से उन्होंने स्वयं बात की थी और तब ये, ये पारित हुआ था। और अब जबकि इस सड़क का निर्माण कार्य चल रहा है तो कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। आम जनता की बात का मांग की मांग है कि जो गुणवत्ता इसकी होनी चाहिए वो गुणवत्ता नहीं है, क्योंकि ये जो सड़क है ये नदी के किनारे है और कई बार लोगों ने मोरहर नदी के विकराल बाढ़ को भी देखा है 1976 में, और बाद के दिनों में भी लोगों ने मोरहर नदी के विकराल बाढ़ को देखा है, क्योंकि ये पहाड़ी नदी है और कभी-कभी जब पहाड़ पे, पहाड़ी क्षेत्रों में दक्षिण के इलाके में ज़्यादा बारिश होती है तो ये, ये नदी बहुत उफान मारती है और तब एक ख़तरे की स्थिति बन जाती है। ऐसे में लोगों की मांग है कि जो ये रिंग रोड का निर्माण हो रहा है उसकी गुणवत्ता को और इसको लेकर जब मैंने जब इस ये सड़क निर्माण का कार्य पारित हुआ था उस समय तत्काल पूर्व विधायक विनोद प्रसाद यादव जी से भी मैंने बात किया था। उन्होंने भी ये आश्वासन दिया था कि मैं शेरघाटी की जनता को आश्वासन देता हूं कि इसकी गुणवत्ता से कोई समझौता नहीं होगा। मैंने भाजपा नेता प्रेम प्रकाश उर्फ चिंटू सिंह से भी बात किया था इस मामले में, तो उन्होंने भी कहा था कि इसकी गुणवत्ता को लेकर कहीं कोई समझौता नहीं होगा, क्योंकि ये सड़क बहुत मुश्किलों से इसका निर्माण हो रहा है। कई लोग जो बुद्धिजीवी हैं या समाज सेवा से जुड़े हैं उन लोगों की भी मांग है और उन लोग भी महसूस कर रहे हैं कि इसकी गुणवत्ता होनी चाहिए। अगर कहीं जनता इस तरह की बात कह रही है या आवाज़ उठ रही है इसके गुणवत्ता को लेकर, इसकी क्वालिटी को लेकर, तो ये ज़िम्मेदारी लोगों की मांग भी है कि ज़िम्मेदारी बनती है यहाँ के प्रतिनिधियों की कि वो इस पर गौर करें और इसकी जो सच्चाई है उसको जानें और जनता को बताएं कि नहीं ये बिल्कुल भ्रम है, क्वालिटी अच्छी है, या अगर कहीं क्वालिटी में कमी है तो इसको वो देखें ताकि शेरघाटी का के, के हित में बनाई जा रही ये सड़क लंबे समय तक टिके और लोगों को इसका सही लाभ मिल सके।
सबसे पहले मुख्यमंत्री जी को बधाई देना चाहता हूँ। बहुत अच्छे कार्य उन्होंने करवाए हैं शेरघाटी में, इसके लिए बधाई के पात्र हैं वो। मैं कोटि कोटि नमन करता हूँ उनको, बहुत ही अच्छे कार्य के लिए पैसा दिए हैं और मुख्यमंत्री जी बहुत अच्छा कार्य करवाए हैं। और जहाँ तक सवाल है उनका रिंग रोड का गुणवत्ता का, इसमें थोड़ा शक है। जो गुणवत्ता होना चाहिए वो दिख नहीं रहा है। मैं मुख्यमंत्री महोदय से, उप मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जी से और जिला पदाधिकारी से ये मांग करता हूँ कि इस पर थोड़ा ध्यान दिया जाए। ये ऐसा कार्य कर रहे हैं कि जो नाली का पानी गिरा, रोड होते हुए नदी में जाएगा, तो इतना छोटा दिया है होम पाइप कि वो तो नदी, वो तो पानी भर जाएगा, पानी भर जाएगा तो रोड ख़त्म हो जाएगा, ख़राब हो जाएगा, रोड भरा हुआ रहेगा पानी से। चूँकि जी जी
जो स्थानीय नेता हैं उनको इसकी निगरानी करनी चाहिए, उनको इसका सर्वे करना चाहिए, उनको क्षेत्र में जाकर देखना चाहिए। इस पर क्या कहेंगे आप?
एकदम आपका कहना बहुत ही आवश्यक है, देखना चाहिए। चूँकि यहाँ कार्य हो रहा है, यहाँ विकास की बात है, यहाँ के लोग उस पर चलेंगे तो नगर परिषद के अध्यक्ष, कार्यपालक पदाधिकारी महोदय को भी देखना चाहिए और स्थानीय जो पार्षद चुने गए हैं, बहुत अच्छे ईमानदार पार्षद चुने गए हैं, उनको भी देखना चाहिए। मैं एमपी महोदय से और एमएलए महोदय से दोनों से कहूँगा कि इसमें हस्तक्षेप कीजिए और गुणवत्ता का जांच कीजिए और अच्छा ढंग से काम हो ताकि शेरघाटी की जनता को राहत मिल सके जाम से।
ठीक है, क्या परिचय हुआ आपका?
मैं अजीत कुमार सिंह, महामंत्री, जिला कांग्रेस कमेटी के।
हमारा कहना कि ठेकेदार उस बोर्ड को क्यों नहीं लगा रहा, कि हम किस सिस्टम से काम कर रहे हैं या क्या उसका एस्टीमेट है।
एस्टीमेट
सबसे पहली चीज़, इसका मतलब होता है इमरान साहब कि कोई ना कोई बड़ा पॉलिटिशियन उस ठेकेदार के कंधे पर हाथ रखे हुए है, इसलिए वो नहीं लगा रहा। और जब नहीं लगा रहा तो भाई हमारी तो जिम्मेवारी है कि उस पर आवाज़ उठाएं।
जो हिसाब से वो बन रहा है, भविष्य में इतना पैसा लग रहा, आने वाले कल में जब बहुत ज़्यादा पानी आ जाएगा और वो पुल जो है या रोड जो धंस जाएगा तो ये पैसा आम लोगों का है, हम लोगों का है, आम जनता का पैसा है तो हमको तो आवाज़ उठाना पड़ेगा। इसलिए उस पर पूरा का पूरा संदेह है कि वो काम ढंग से नहीं हो रहा, उस पर बढ़िया से जांच होनी चाहिए, बढ़िया से उसका काम होना चाहिए, ताकि जिस नीयत से या जिस पर्पस से उस रोड को निकाला जा रहा है उसमें शहर के लोग आराम से चल सके और जो समस्या है जाम की उससे दूरी, उससे दूर हो जाए लोग और उस समस्या से समाधान मिले लोगों को, ये हमारा कहना।
ठीक है सर, क्या परिचय हुआ आपका?
शकील अहमद उर्फ काले खां, जदयू नेता।
के इस सड़क पे मैं हूँ जो ये रिंग रोड का निर्माण चल रहा है। ये शेरघाटी का जो हिस्सा है, ये चट्टी मोहल्ले का पिछला हिस्सा हमारे पीछे देख सकते हैं, वो इमामगंज जो रोड है, बांके बाज़ार इमामगंज की सड़क है मोरहर नदी के उस तट पे। और इस रास्ते से भी लोग इधर आते जाते हैं इमामगंज के वाले रास्ते से, चूँकि गोला बाज़ार से नई बाज़ार जाने में लोगों को शॉर्टकट पड़ता है, इसलिए लोग इधर से भी आते जाते हैं। अगर हम इस चट्टी मोहल्ले में बन रहे इस रिंग रोड के निर्माण की बात करें तो हमारे पीछे आप देखिए ये जो पूरा मोहल्ला है, ये ये मोहल्ला आगे जाकर गोला बाज़ार के काली स्थान तक चला जाता है और बहुत बड़ी जनसंख्या लोगों की है इस, इसमें कई मोहल्ले हैं और इस इस इलाके में न कि केवल नाली का पानी बल्कि जो बरसात का पानी है वो कई मोहल्ले से गुजरता हुआ बरसात का पानी यहाँ पे आता है। अगर बरसात का पानी यहाँ पर बहुत तेज़ी से आता है तो वो सीधे सड़क पे आएगा पानी और तब इसका, इसकी निकासी का आप देख सकते हैं कहीं कोई स्थिति दिखाई नहीं देती है। और जो ये एक नाला निर्माण किया गया है तो इतनी बड़ी सड़क के लिए इतना पतला ह्यूम पाइप दिया जाना, और आप इसकी स्थिति देख सकते हैं इस तरह का पतला ह्यूम पाइप, और ये आने वाले समय में ये भर भी जा सकता है और इसका रास्ता जाम हो सकता है। ऐसी स्थिति में ये जो पूरा पीछे का इलाका है, इस इलाके के लोगों को जल जमाव से की परेशानी से गुजरना पड़ सकता है। और अगर जल जमाव नहीं भी होता है उधर, चूँकि उधर का बरसात का पानी अगर इस रिंग रोड पर आता है तो रिंग रोड को उसका नुकसान होगा और रिंग रोड कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ेगा। तो लोगों की मांग भी इस इलाके की रही थी कि यहाँ पर पुलिया का निर्माण किया जाना चाहिए था, क्योंकि इसके पीछे कई मोहल्ले हैं और कई मोहल्लों के नालियों का पानी भी है और बरसात का पानी भी है। तो इस तरह का यहाँ पे निर्माण लोगों ने इसको लेकर आवाज़ भी उठाई और यहाँ के प्रतिनिधियों से मांग भी किया था कि यहाँ पर जो पुलिया का निर्माण किया जाना चाहिए था और जो इसकी गुणवत्ता है उसको लेकर भी लोगों ने सवाल उठाए थे कि इसको प्रतिनिधियों को देखना चाहिए।
और रिंग रोड के जितनी गुणवत्ता होना चाहिए, वह गुणवत्ता जनता जब जाँच रही है तो वो गुणवत्ता में जो है से कि खरा नहीं उतर रहा है। तो इसका जवाबदेही हमारे जो जनप्रतिनिधि हैं, चाहे विधायक के जनप्रतिनिधि हो या संसद जनप्रतिनिधि हो या नगर पंचायत के जनप्रतिनिधि हो तो उन लोग का ये गुणवत्ता के बारे में जाँच पड़ताल करना चाहिए। और जनहित में जो ए, काम रोड का है कभी कभी ऐसा बाढ़ आ जाती है तो अगर कमज़ोर बना हुआ रहेगा तो बाढ़ से जो है कि रोड धोखाड़ देगा तो फिर रिंग रोड का कोई मायना ही नहीं रखता है। फिर वही स्थिति हो जाएगा जो पहले था। इसलिए रोड रिंग रोड का जो गुणवत्ता है वो गुण के अनुसार बनना चाहिए उतना जनप्रतिनिधियों का संसद विधायक या नगर पंचायत का जो ये नगर परिषद का जो प्रतिनिधि हैं उनको भी मद्देनज़र रखते हुए इसका निदान करने का फैसला देना चाहिए कि जनहित में कारगर हो।
क्या परिचय हुआ सर आपका?
मेरा नाम ऐसे स्वर्गीय वीरेंद्र कुमार अर्जक बोलते हैं और मैं एक समाज सेवी हूँ।
कितना पुल है टोटल?
तीन गो यहाँ तक दो किलोमीटर में तीन गो पुलिया है।
अच्छा।
आ होम पाइप आपका जो है छः या सात गो होम पाइप है जो कि और जे लोग हैं एस डी ओ साहब हैं तो वो लोग भी कुछ निरीक्षण करेंगे ना वो लोग कुछ अनुभव है ना जैसे नाली पानी आ रहा है तो नाली पानी जहाँ पहले से आ रहा है वहीं ना आएगा।
जी। जी। अच्छा। हाँ। अच्छा। जी। जी।
और का बोर्ड है चलिएगा दिखा देंगे। और लड़का लोग तोड़ फोड़ दिया कोई चुरा के ले गया अभी एक वहाँ से लेना से बोर्ड टूटा हुआ है आ बाकी कबाड़ के चुरा के ले लेके चला गया।
अच्छा।
लोहा जो कबाड़ बेचने वाला लोहा है तो लोहा के चक्कर में है आपका स्मेट बोर्ड के चक्कर में नहीं है समझ गए?
अच्छा। जी।
हम्म।
ओ, तो मतलब ए, ए, लोगों का ये आरोप है कि एस्टीमेट बोर्ड नहीं लगा हुआ है।
गुनवा आरोप ना तो गलत सब गलत है ना आरोप होता है।
जी।
हाँ सीधा ठेकेदार का मतलब सीधा समझता है कि मैंने सब मैंने लेकिन हम लोग काम तो बहुत जगह मैंने होता है सब बढ़िया होता है।
जी।
हम लोग पाँच सौ छः सौ करोड़ में काम चलता है। उत्तरी बिहार अपना <clears throat> मैंने उत्तरी बिहार में है इधर अपना जिला जो है रोहतास बक्सर औरंगाबाद सब जिला में।
जी नहीं ये ये आप जो लोग इस तरह का आरोप अगर लगा रहे हैं कि गुणवत्ता में कमी है तो गुणवत्ता को लेकर आप क्या आश्वासन देंगे आम जनता को?
हाँ। आश्वासन तो हम बढ़िया देंगे और पाँच साल का मेंटेनेंस होता है जिसको इसे अधूरा जानकारी है।
अच्छा।
तो अधूरा जानकारी है तो कुछ अपना मैंने रह, रहता है वैसे ही कुछ बोलते रहता है लोग करते रहता है।
अच्छा। क्या परिचय हुआ आपका?
प्रमोद कुमार सिंह मेरा नाम है।
अच्छा किस पद पर हैं आप इसमें कार्य में?
परिवार में हैं हम परिवार से हैं।
अच्छा चलिए।
देख रेख कर देख रेख न करना है लेकिन है परिवार।
वीवर्स एक तस्वीर आपको दिखाते हैं ये हमारे पीछे जो शिलापट था जो शिलान्यास के लिए पत्थर लगाए जाते हैं वो बिल्कुल टूटे फूटे हैं वो सारे नाम यहाँ पे टूट कर गिरे पड़े हैं। तो इस शिलान्यास के दिन भी मैं, मैंने सोशल मीडिया पे कुछ आपत्ति जताते लोगों को देखा था क्योंकि जो पूर्व विधायक हैं विनोद प्रसाद यादव उनकी बड़े बड़ा प्रयास उनका रहा था इस सड़क के निर्माण में, लेकिन जब शिलान्यास का कार्यक्रम चल रहा था उस समय यहाँ पर सांसद और विधायक तो थे, लेकिन विनोद प्रसाद यादव नहीं थे। तो इसको लेकर जो उनके समर्थक हैं, विनोद प्रसाद यादव के समर्थक हैं, उनको इस बात को लेकर पीड़ा ज़रूर उनके अंदर थी और इसको उन्होंने सोशल मीडिया पे उजागर भी किया, जाहिर भी किया इस दर्द को कि विनोद यादव ने इस सड़क के निर्माण को लेकर काफ़ी प्रयास किया है। तो उनको इस बात के लिए प्रशंसा मिलनी चाहिए, लेकिन उनका इस कार्यक्रम में नहीं आना कहीं ना कहीं कई सवाल खड़े कर रहा था। अब दूसरा सवाल ये है कि आखिर ये शिलापट टूट क्यों गया, तोड़ा किसने और तोड़ने का कारण क्या बना है? तो एक सवाल ज़रूर है लोगों के मन में कि आपने देखा होगा कि कई बार सड़कें बनती हैं, बनने के बहुत बरसों तक शिलापट जो है वो बना हुआ होता है, लोग उसको देखते हैं, लेकिन अचानक से इतने बड़े सड़क के निर्माण में, जो शेरघाटी में अगर सड़क निर्माण की हम बात करें तो शेरघाटी के इतिहास में एक बार में इतनी लंबी सड़क कभी पहले नहीं बनी। शहरी क्षेत्रों में आठ किलोमीटर की सड़क बनाया जाना और वो भी नदी के किनारे, ये बहुत बड़ी बात है और शेरघाटी के लिए बहुत महत्वपूर्ण कदम है। लोग सरकार की भी प्रशंसा कर रहे हैं कि बिहार सरकार ने शेरघाटी को एक बड़ा तोहफा दिया है, लेकिन उनकी एक मांग ज़रूर है कि अगर सरकार ने ये तोहफा दिया है तो इसका, इसके निर्माण में गुणवत्ता हो, ये सरकार के लोगों को ही देखने की जिम्मेदारी है। 20 करोड़ की लागत से बनने वाले 8 किलोमीटर के इस रिंग रोड में कई तरह की आ, मुश्किलें आ सकती हैं और उनमें एक, एक बड़ी बड़ी चीज़ जो ये है कि ये जो शहर के जितने नाली हैं उन तमाम बड़े नालों का जो पानी इकट्ठा होगा उसके लिए ये पुलिया है और इस पुलिया से जो शहर के बड़े नाले हैं उसका उसका पानी का निकासी होगा। तो एक बड़ा सवाल ये है कि जब बरसात के दिनों में अब ये देखना होगा कि जल जमाव की जो स्थिति होती है वो कई तरह की निकास के रास्ते थे शहर में जहाँ से नालियों का पानी सीधा नदी में गिरता था, लेकिन अब जबकि एक सड़क बीच में बन जाएगी तो पानी की निकासी के लिए भी देखना होगा और उसका दबाव भी सड़क पर ही होगा, क्योंकि जितने शहर के बरसात के पानी होंगे नाली के अलावा भी वो बरसात के पानियों के निकासी पर भी नज़र रखनी होगी, क्योंकि जब बरसात का पानी शहर का नदी की तरफ बढ़ेगा तो उसमें निकासी में कहीं कोई बाधा ना हो, वो सारा पानी तेज़ी से नदी की तरफ बढ़ जाए, इसका भी ध्यान रखना होगा। तो एक बरसात आने के बाद भी कई चीज़ें सामने आएंगी इस निर्माण के बाद कि वो सारी स्थिति सामान्य रहती है या फिर कोई नई मुश्किलें आती हैं।